Hello friends, good evening, this is Manish Sharma from Make My Stock. आज हम डिस्कस करेंगे Fortis Health Care के एनालिसिस पे, जो लास्ट हमने इसमें रिकमेंडेशन दिया था ट्वेल्थ ऑफ जनवरी को मैंने एक वीडियो अपलोड किया था Fortis Health Care के चार्ट एनालिसिस पे, और हमने इसमें डिस्कस किया था, इस वीडियो में हमने ये डिस्कस किया था, आप चाहे तो इसको एक बार फिर से देख सकते हैं। इसमें हमने ये बताया था कि ये स्टॉक में एक ब्रेकआउट आया है और ये ब्रेकआउट को एक बार रीटेस्ट करेगा। रीटेस्टिंग के लिए इसमें जब डिप आएगा तो हम इसमें एक एंट्री करेंगे। 165, 166 के रेंज में हमने बताया था कि रीटेस्टिंग होगा तो इसमें हम री एंट्री करेंगे, तो वो हमारा एक एंट्री पॉइंट था। चलिए देखते हैं उसके बाद इसका, इस स्टॉक का कैसा मूव रहा है। तो ये हमारा फोर आवर्स का चार्ट है, लास्ट थ्री मंथ्स का चार्ट हमने प्लॉट किया है। ये जो जोन है यहाँ पे हमने बोला था कि एक रीटेस्टिंग होगा, तो अगर आप देखते हो लास्ट फ्यू डेज का कैंडल स्टिक चार्ट देखते हैं तो देखिए यहाँ मल्टीपल टाइम्स यहाँ पे रीटेस्टिंग हुआ है। ये जो जोन था जो एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम कर रहा था, अभी सेम जोन एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का अब काम कर रहा है। यहाँ पे देखिए मल्टीपल टाइम्स यहाँ पे रीटेस्टिंग हुआ है और एवरी टाइम यहाँ से बाउंस बैक हुआ है। यहाँ से जब स्टॉक ने एक ब्रेकआउट दिया था, ये एक हाई बनाया, उसके बाद ये रीटेस्टिंग हुआ, यहाँ पे एक ब्रेकआउट हुआ, ब्रेकआउट इसको नहीं बोलेंगे, इसको एक्चुअली रीबाउंड बोलेंगे। तो ये लेवल से ही रीबाउंड हो रहा है स्ट्रांगली एवरी टाइम। आज भी यहाँ के लेवल से ही रीबाउंड हुआ है। अगर आप हाई देखते हो, यहाँ, यहाँ पे आपको ये हाई दिखेगा, आप यहाँ पे ध्यान देना। ये देखते हो अगर आप, तो ये 177 का हाई है। इसके बाद का कैंडल ये भी 177, यहाँ भी ऑलमोस्ट 177 के आसपास का हाई बना है। ये कैंडल में भी 177 का हाई है, यहाँ पे भी 177 का हाई है और आज भी इसने 177 का ही हाई बना है। तो हम बोल सकते हैं कि ये जो जोन लेवल है 177 एक बहुत ही अच्छा एक रेजिस्टेंस जोन, रेजिस्टेंस जोन की तरह वर्क कर रहा है ये एरिया, बट इसमें मल्टीपल टाइम्स इसको ये हिट कर चुका है। तो अब ये रेजिस्टेंस मेरे हिसाब से वीक हो जाना चाहिए। और ये जो रीटेस्टिंग जोन है 165, 166 का लेवल, ये एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट अब रहना चाहिए। तो आगे मुझे नहीं लगता है कि अब ये लेवल टूटना चाहिए, मल्टीपल टाइम्स यहाँ कन्विक्शन के साथ यहाँ बाइंग हुआ है। वॉल्यूम भी आप देखते हो तो जब भी एक अपसाइड का मूव आता है स्ट्रॉन्ग तो वहाँ पे एक अच्छा वॉल्यूम होता है। अगर आप देखते हो एक ट्रायंगल फॉर्मेशन यहाँ पे होता है, अगर आप इस टॉप को इस टॉप से मिलाकर इस ट्रेंड लाइन को अगर एक्सटेंड करते हो तो एक ट्रायंगल फॉर्म होता है। ये जो ट्रायंगल है इसमें एक ब्रेकआउट आया है आज, अगर आप देखते हो तो ये 168 के लेवल के ऊपर ब्रेकआउट आया है और उसको सस्टेन भी किया है। तो मुझे अब लगता नहीं है कि, और यहाँ पे वॉल्यूम भी अच्छा है। ये जो अगर आप कैंडल देखते हो, ये जो वाइट कैंडल है, ये जो ब्रेकआउट आया था ट्रायंगल के ऊपर, इसमें एक अच्छा वॉल्यूम भी है। एवरेज वॉल्यूम के हिसाब से अगर लास्ट फ्यू डेज का अगर एवरेज वॉल्यूम देखते हो तो उसके हिसाब से एक एबव एवरेज वॉल्यूम के साथ इसमें कन्विक्शन के साथ बाइंग हुआ और एक ट्रायंगल, ट्रायंगुलर ब्रेकआउट बोलते हैं इसको, जो कि अपसाइड का रैली है और ये आगे की ओर कंटिन्यू करेगा रैली। ये डीप भी अगर आता है तो 168 के नीचे नहीं जाएगा। तो हमारा अब एक सपोर्ट ये 168 का लेवल है अब अब इसके ऊपर ही ये सस्टेन होना चाहिए और इसमें एक अपसाइड का मूव आना चाहिए। एक और ट्रेंड लाइन अगर हम बॉटम को मिला के अगर हम ड्रॉ करते हैं, ये अगर ट्रेंड लाइन आप देखते हो तो एग्जैक्टली परफेक्ट सपोर्ट बन रहा है हर एक बॉटम पे। एग्जैक्टली ये ये ट्रेंड लाइन पे ये सपोर्ट ले रहा है। ये देखते हैं अगर आप यहाँ पे यहाँ पे भी एग्जैक्ट सेम ट्रेंड लाइन को सपोर्ट लेके बाउंस हो रहा है। तो लाइन है अभी इंटैक्ट है, इस सपोर्ट, इस ट्रेंड लाइन के सपोर्ट के ऊपर ही ट्रेड कर रहा है। आज भी इसमें ऐसे ही यहाँ से बाउंस आया। तो मुझे ऐसा लगता है कि अभी ये सस्टेन करेगा ऊपर का लेवल और बहुत ही जल्दी ये हमारा जो टारगेट है 185, 199 का जो हमने 10 टू 20 परसेंट का अपसाइड टारगेट इसमें एक्सपेक्ट किया था, ये बहुत ही जल्दी आ जाना चाहिए। नेक्स्ट सेशन में ही अगर मार्केट स्टेबल रहता है तो और इसमें अगर अप मूव आता है तो हम इसमें 10-15 परसेंट का अगर प्रॉफिट मिलता है तो हम इसमें एक बार प्रॉफिट बुक कर लेंगे, क्योंकि आगे बजट भी है तो हो सकता है थोड़ा बहुत वॉलेटिलिटी हो मार्केट में तो उसका इस पर इम्पैक्ट हो सकता है। तो हमारा जो व्यू है सिर्फ वन मंथ का व्यू होता है और टेन टू ट्वेंटी परसेंट का ही अपसाइड मूव हम लेके चलते हैं और उतना अगर मिलेगा तो हम इसमें प्रॉफिट बुक करके एक बार निकल जाएंगे। तो ये हमारा व्यू है और कुछ अपडेट होता है तो मैं आपको शेयर कर दूंगा। और एज ऑफ now ये होल्ड पोजीशन पे है और इसमें फर्दर अपसाइड पे हम इसमें प्रॉफिट बुक करेंगे। Okay, thank you everyone, happy trading, bye.